हेलो गाइज, मैं हूं पप्पू और आप सबको आसानी से दिख रहा होगा electron ki khoj किसने की थी। तो गाइज यहाँ पर जितने भी चीज़ें आपको दिख रहे हैं इन सभी खोजकर्ताओं के नाम आज हम जानने वाले हैं, तो ध्यान से देखिएगा, ठीक है। तो आपके सामने पहला प्रश्न ये रहा। पहला प्रश्न है कि electron ki khoj किसने की थी। तो भाई साहब यहाँ पर आप देख सकते हैं जे जे थॉमसन। यहाँ पर आपसे इस तरह से पूछा जा सकता है इलेक्ट्रॉन के खोजकर्ता का क्या नाम है, तो आप इसका उत्तर ये दे सकते हैं जे जे थॉमसन, ठीक है। तो आपको यहाँ तक आ गया होगा। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। यहाँ पर अगला प्रश्न है कि प्रोटॉन की खोज किसने की थी, या आपसे ये पूछा जा सकता है कि प्रोटॉन की खोज किसने किया था, ठीक है। तो भाई साहब यहाँ पर आपके सामने है गोल्डस्टीन, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पर अगला प्रश्न है कि neutron ki khoj किसने की थी, तो यहाँ पर आपके सामने उत्तर आ जाएगा जेम्स चैडविक, ठीक है। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। आगे हमारा प्रश्न है नाभिक की खोज किसने की थी, तो यहाँ पर है रदरफोर्ड, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर आप सब देख पा रहे हैं अगला प्रश्न है डायनेमो की खोज किसने की थी, तो यहाँ पर आपके सामने माइकल फैराडे, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। यहाँ पर आगे आपके सामने ये रहा प्रश्न। प्रश्न क्या है, परमाणु सिद्धांत किसने दिया था, तो भाई साहब जॉन डाल्टन, ठीक है। चलिए आगे अब बढ़ते हैं। आपके सामने अगला प्रश्न ये रहा। प्रश्न है रेडियम की खोज किसने की थी, तो भाई साहब यहाँ पर देख सकते हैं मैडम क्यूरी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं PH स्केल का आविष्कार करता, भाई साहब PH स्केल का आविष्कार किसने किया था ये भी पूछा जा सकता है। तो भाई साहब यहाँ पर देख सकते हैं उत्तर ये रहा एसपी सोरेनसन, ठीक है। तो यहाँ पर आप ख्याल रखिएगा। इसके बाद हमारा प्रश्न आ जाता है दूरबीन की खोज किसने की थी, तो यहाँ पर आ गया प्रश्न गैलीलियो, ठीक है। यहाँ पर अंतिम और लास्ट प्रश्न है हमारे पास, भाप इंजन के आविष्कारकर्ता कौन थे, तो यहाँ पर याद रखिए जेम्स वाट, ठीक है। तो भाई साहब आप यहाँ तक जो भी चीजें देखें ये सभी के सभी गूगल पर उपलब्ध है, ठीक है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो यार इस वीडियो के लिए लाइक कर देना। मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।